आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी आई ड्रॉप के बारे में जो की हमारी आखों से संबंधित अनेकों दिक्कतों में फायदेमंद होती है असरदार होती है जैसे आखों में सूजन हो जाना आखों का लाल पड़ जाना या फिर जिसे हम आई फ्लूवी कह देते हैं आखों में खुजली होना आखों में सूखापन आजाना इन सभी दिक्कतों में ये काफी असरदार है अब जो मार्किट के अंदर ये प्रोड़क्ट आता है उसका नाम है ब्रिस्मॉक्स आईड्रॉप्स आज किस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं ये ब्रिस्मॉक्स आईड्रॉप्स काम कैसे करता है इसका कॉंपोजिशन क्या होता है कहां कहां पर इस्तिमाल कर सकते हैं क्या डोज होना चाहिए और क्या क्या साथधानी बरतनी चाहिए इन्हें प्रमुबिंदों पर हम बात करने वाले हैं तो बात करते हैं इसके कॉंपोजिशन की इसके अ आगे नहीं बढ़ने देता उस DNA गायरेस पे जो उस बैक्टिरिया पे प्रजेंट होता है जिसकी वज़े से आगे बैक्टिरिया ग्रोही नहीं कर पाएगा अब बात करते हैं कि इस्तिमाल कहां कहां पर कर सकते हैं तो आगे जो आई फ्लू या पिंक आई जिसे हम कह देते हैं उस दिक्कत को दूर करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है और साथी साथ जो आखों से संबंधित और दिक्कते होती हैं जैसे आखों में सूजन आखों का लाल पड़ जाना आखों में खुजली लगना आखों का जुखापन इत्यादी इन सभी दिक्कतों को दूर करने के लिए भी इस्तमाल किया जाता है अब बात करते हैं कि इसकी डोज क्या होनी चाहिए तो जो डोज होती है वो यह है कि आप इसे दिन में दो से तीन बार एक दो भूंदे अपनी आखों में डाल लें या फिर जो आ से एक्सपोस ना करें चोटे बच्चों की पहुंच से दूर रखना है और जो डोज डोक्टर आपको बताएगा उससे ज्यादा डोज आपको नहीं डालनी अपनी आखों में और जब आप इस दवाई का इस्तिमाल करेंगे आखों में डाल लेंगे तो आपको ड्राइब न अच्पल आपको से एक्षपूर आपको से एक्षब अर है